Vrinda online study classes में एक बार फिर मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ। निदेशालय ने रोकी काउंसलिंग, फंसी नियुक्तियाँ। प्रवक्ता के पदों पर 350 चयनितों को आवंटित नहीं किए गए कॉलेज। उच्च शिक्षा निदेशालय ने राजकीय महाविद्यालयों में प्रवक्ता के पदों पर चयनित अभ्यर्थियों की online online काउंसलिंग प्रक्रिया बीच में ही रोक दी। ऐसे में पाँच साल पुराने विज्ञापन के तहत चयनित अभ्यर्थियों की नियुक्ति फंस गई। सोमवार को अभ्यर्थी उच्च शिक्षा निदेशालय मिलने उनके कार्यालय पहुँच गए और वहीं धरना दे दिया। निदेशक ने उन्हें बताया कि राजकीय महाविद्यालयों में online माध्यम से स्थानांतरण की प्रक्रिया शुरू हो गई है। यह प्रक्रिया पूरी होते ही चयनित अभ्यर्थियों को काउंसलिंग के माध्यम से कॉलेज आवंटित किए जाएँगे। तो जो महाविद्यालय में online स्थानांतरण की प्रक्रिया हो रही है, उसके बाद इनको कॉलेज आवंटित किए जाएँगे। निदेशालय में विभिन्न मांगों को लेकर उच्च शिक्षा निदेशक को ज्ञापन देने पहुँचे अभ्यर्थी। अगला न्यूज, अड़सठ हजार पाँच सौ अध्यापक भर्ती में पुनर्मूल्यांकन में सफल एक सौ उनतालीस अभ्यर्थियों को नहीं मिली नौकरी। सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी की ओर से अड़सठ हजार पाँच सौ शिक्षक भर्ती परीक्षा के पुनर्मूल्यांकन में सफल एक सौ उनतालीस अभ्यर्थी नियुक्ति के लिए भटक रहे हैं। नियुक्ति के लिए सचिव बेसिक शिक्षा परिषद की ओर से काउंसलिंग की तिथि घोषित नहीं की गई। अभ्यर्थियों का कहना है कि सत्रह महीने बीत जाने के बाद भी अब काउंसलिंग नहीं कराई गई। अभ्यर्थियों ने नियुक्ति की मांग को लेकर सोमवार को सचिव उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद को ज्ञापन सौंपा। बेसिक शिक्षा परिषद पहुँचे अभ्यर्थियों का कहना था कि अड़सठ हजार पाँच सौ सहायक अध्यापक भर्ती 2018 में पुनर्मूल्यांकन के बाद जनवरी 2020 में 36 अभ्यर्थियों को सफल घोषित किया गया, जबकि सितंबर 2020 में 103 अभ्यर्थियों को पुनर्मूल्यांकन के बाद सफल घोषित किया गया। परिणाम घोषित होने के सत्रह महीने बीत जाने के बाद भी नियुक्ति नहीं मिल सकी। परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों ने सचिव बेसिक शिक्षा परिषद से काउंसलिंग की तिथि घोषित करके नौकरी देने की मांग की है। शिक्षक भर्ती अभ्यर्थियों ने शुरू किया धरना प्रदर्शन। तो शिक्षक भर्ती के लिए अभ्यर्थियों ने जोरदार धरना प्रदर्शन की शुरुआत की है। प्रदेश में टेट और सी टेट उत्तीर्ण अभ्यर्थियों ने बेसिक शिक्षा परिषद में नई शिक्षक भर्ती निकालने की मांग को लेकर सोमवार से निशातगंज स्थित बेसिक शिक्षा महानिदेशालय पर धरना शुरू किया। अभ्यर्थियों ने सरकार से परिषदीय स्कूलों में करीब अस्सी हजार शिक्षकों की भर्ती निकालने की मांग की है। वहीं अड़सठ हजार पाँच सौ सहायक अध्यापक भर्ती के दिव्यांग अभ्यर्थियों ने क्षैतिक आरक्षण के आधार पर दिव्यांगों को नियुक्ति देने की मांग करने करते धरना शुरू किया। अभ्यर्थियों का कहना है कि सरकार ने वादा किया था कि बेसिक शिक्षा परिषद में प्रतिवर्ष एक लाख एक लाख शिक्षकों की भर्ती की जाएगी, लेकिन बीते दो वर्ष से भर्ती नहीं निकाली गई। उधर दिव्यांग अभ्यर्थियों का आरोप है कि अड़सठ हजार पाँच सौ सहायक अध्यापक भर्ती में दिव्यांग अभ्यर्थियों को पीडब्ल्यू डी एक्ट उन्नीस सौ पंचानवे के अनुसार तीन प्रतिशत आरक्षण नहीं दिया गया। इसके कारण भर्ती में उन्हें पाँच प्रतिशत भारांक भी नहीं मिला है। तो दोस्तों, इसी के साथ हमारा ये आज का वीडियो समाप्त होता है। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं और चैनल को हमारे सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें शिक्षा जगत से जुड़ी हुई तमाम खबरों को देखने के लिए।